सब्सक्राइब करें अपने YouTube channel learn about medicine को और बेल आइकन दबाएँ लेटेस्ट नोटिफिकेशन पाने के लिए।
वेलकम फ्रेंड्स, सुस्वागतम दोस्तों। आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ gripe water ke baare में जानकारी शेयर कर रहा हूँ। इस वीडियो में किसी प्रकार की कंपनी विशेष के द्वारा बनाए गए gripe water ke baare में बात नहीं कर रहा हूँ। मैं सिर्फ gripe water की जो प्रिपरेशन है उसके बारे में आपको बता रहा हूँ। gripe water जिसका प्रयोग ज़्यादातर बच्चों में पेट के संबंधी जो समस्या है उसको ठीक करने के लिए प्रयोग लिया जा रहा है। हालांकि जो पीडियाट्रिक डॉक्टर है, बच्चों के डॉक्टर है, इसको प्रिस्क्राइब नहीं करते, फिर भी मेडिकल स्टोर पर ओवर द काउंटर बिना पर्ची के यह बहुत ही ज़्यादा मात्रा में बिक रहा है। साथ ही कुछ विज्ञापन के द्वारा इसका प्रचार प्रसार किया जा रहा है। इस gripe water के लिए बहुत ही ज़्यादा डाउट्स बने हुए हैं, जिसके बारे में मुझे भी कई बार पूछा गया है, जिसमें सबसे बड़े डाउट है, यह gripe water क्या बच्चों में दिया जाना चाहिए, बच्चों में दिया जाना या क्या बिल्कुल ही सेफ है, इस gripe water का वास्तविक यूज़ क्या है, और भी इसके अलावा कई महत्वपूर्ण बातें। तो इन सभी बातों को इस वीडियो में कवर करूंगा, इसलिए वीडियो को पूरा देखें जिससे कि पूरी जानकारी आपको gripe water ke baare में मिल सके। मैं हूं आपका होस्ट मोहित दाधीच, आप देख रहे हैं अपना YouTube channel learn about medicine. चलिए आज पे कुछ नया सीखते हैं। हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते दोस्तों। W H O World Health Organization ने दुनिया भर में माताओं को बच्चों के पहले छः महीने के लिए विशेष रूप से ब्रेस्ट फीडिंग कराने की सलाह दी है, ताकि बच्चों का प्रॉपर फिजिकल तथा मेंटल डेवलपमेंट हो सके तथा बच्चे स्वस्थ रहें। W H O UNICEF baby friendly hospital initiative, जिसे हम बी एफ एच आई कहते हैं, इसकी new ten step to successful breast feeding है। इसमें छठा जो स्टेप है उसके अनुसार नवजात शिशुओं को माँ के दूध के अलावा कोई अन्य भोजन या पेय नहीं दिया जाना चाहिए जब तक कि कोई डॉक्टर इसकी एडवाइस नहीं करे। हालांकि शिशु और जो छोटे बच्चे हैं उनके आहार पर डब्ल्यू एच ओ के अलग-अलग दिशा निर्देश मौजूद है, लेकिन वास्तव में उनको फॉलो नहीं किया जा रहा है। लोगों की मान्यताओं तथा रीति रिवाजों के अनुसार बच्चों का पालन पोषण किया जा रहा है, जिससे कि बच्चों की हेल्थ पर बहुत ही दुष्प्रभाव पड़ रहा है। एक ऐसा ही इरेशनल प्रैक्टिस शिशुओं के लिए नियमित आधार पर पेट दर्द के लिए gripe water का उपयोग करना है। पहले छः महीने के दौरान बच्चे को दिए जाने वाला स्तन के दूध के अलावा कोई भी पेय पदार्थ हो या खाद्य पदार्थ हो जिसमें gripe water भी शामिल है, ये बच्चों में बैक्टीरियल इन्फेक्शन करने का जोखिम बढ़ा देता है, जिससे कि बच्चों में एलर्जी हो सकती है, बच्चों की आंतों में जलन होना, इस तरह की समस्या हो सकती है। जन्म के तुरंत बाद दिए जाने वाले किसी भी प्रीलैक्टियल की तरह gripe water भी ब्रेस्ट फीडिंग में देरी कर सकता है, साथ ही स्तनपान की आपूर्ति को कम कर सकता है। gripe water बनाने वाली कंपनी है जिसका नाम यहाँ पे मैं नहीं लूँगा, उसने शुरुआत में सोया बीज के तेल से, सोडियम बाइकार्बोनेट से तथा अल्कोहल के कॉम्बिनेशन से एक सॉल्यूशन बनाया, जिसका प्रयोग 1840 के दशक में फेन बुखार, फेन फीवर के ट्रीटमेंट में बच्चों में लिया जा रहा था और ये फेन फीवर मलेरिया का ही एक रूप है। लेकिन सीरियस बात यह है, गंभीर बात यह है कि जो मलेरिया के लिए तैयार किया गया सॉल्यूशन था उसका प्रयोग आज बच्चों में पेट दर्द को ठीक करने के लिए बहुत ही ज़्यादा लोकप्रिय हो रहा है। यहाँ पर स्पष्ट हो चुका है कि gripe water का प्रयोग बहुत ही ज़्यादा मात्रा में किया जा रहा है। यहाँ पर डॉक्टर्स तथा जो माता हैं अपने बच्चों को बहुत ज़्यादा gripe water पिला रही है। यह अनुमान लगाया जा रहा है कि gripe water में जो अल्कोहल की मात्रा है अच्छा रिजल्ट देती है, लेकिन कुछ कंपनी के द्वारा gripe water में अल्कोहल की मात्रा 9% तक हो गई थी, जिससे वयस्क भी आदि हो जाते हैं। हालांकि gripe water में पहले अल्कोहल मिलाया जाता था। हाल ही के रिसर्च से पता चला है कि भारतीय बाजार में gripe water के अधिकांश ब्रांड में अल्कोहल नहीं मिलाया जाता, अल्कोहल फ्री है, लेकिन इसमें सोडियम बाइकार्बोनेट, जड़ी बूटी तथा डिल ऑयल के अलग अलग संयोजन होते हैं। gripe water में सोडियम बाइकार्बोनेट की किसी प्रकार की भूमिका नहीं बताई जा रही। अगर लगातार बड़ी मात्रा में इसे दिया जाता है तो पेट में जो एसिड बन रहा है उसको कम कर देता है, जिससे कि बच्चों में मिल्क एल्कलाई सिंड्रोम नाम की बीमारी हो सकती है। यह जरूरी नहीं कि सभी हर्बल प्रोडक्ट सेफ हों, उनके साइड इफेक्ट नहीं हो। gripe water के प्रयोग की जो दूसरी संभावना है वह है कि उसका जो स्वाद है बहुत ही मीठा है, इसमें चीनी की मात्रा अधिक है। तो चीनी की मात्रा अधिक होने के कारण जो इन्फेंट्स या नवजात शिशु है जिनमें दांत आ रहे हैं उनके लिए काफ़ी नुकसान कर सकता है। मसूड़े फट जाते हैं तो उसमें शुगर फंस जाती है तो दांत भी खराब हो सकते हैं। gripe water के प्रयोग के कारण 12 वर्ष की एक बच्ची में स्यूडोमोनास एरुगिनोसिस सेप्टिक शॉक नाम की एक बीमारी पाई गई तथा 2007 में एफडीए ने मिनेसोटा में 6 सप्ताह की जो बच्ची थी उसमें एक बीमारी की जांच की जिसमें क्रिप्टोस्पोरिडियम नाम की बीमारी पाई गई, जिसने एक विशेष प्रकार की कंपनी का gripe water प्रयोग किया था और सेब के स्वाद का वो था। तो उस समय सभी उपभोक्ताओं को उस gripe water की बोतलों को फेंक देने की सलाह दी गई। तो दोस्तों इस प्रकार से अलग-अलग बच्चों में जब इनकी जांच की गई तो gripe water से हर बच्चे को नुकसान पाया गया। तो मेरी इसे यह सलाह रहेगी, इस रिसर्च स्टडी को पढ़ने के बाद मैंने जो पाया है वह ये है कि gripe water बच्चों में नहीं दिया जाना चाहिए। और अगर कोई बच्चा है जिसकी उम्र 0 से 6 वर्ष की है तो उसे बिना डॉक्टर की सलाह किसी प्रकार की medicine भी नहीं दें, जिससे किसी प्रकार की समस्या का सामना बच्चों को नहीं करना पड़े और कोई पर्टिकुलर इन्फेक्शन भी उसे नहीं हो। तो यह जानकारी आपको कैसी लगी? क्या यह जानकारी आपको पहले से थी या आपके लिए नहीं थी? कमेंट बॉक्स में ज़रूर से बताएं। और यह जानकारी सिर्फ और सिर्फ आप लोगों को जागरूक करने के लिए मैंने बताई है, किसी कंपनी विशेष को टारगेट करके यह जानकारी मैंने नहीं दी है। तो दोस्तों वीडियो को यहीं खत्म करता हूँ, मिलते हैं किसी अन्य वीडियो में, तब तक के लिए स्वस्थ रहें और मस्त रहें।